Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग KVS PRT और यूपी प्राथमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित एक प्रमुख बिंदु है जिसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर देखिए, सभी के मन में जो भी जितने भी प्राथमिक सुपर टेट के अभ्यर्थी हैं जो चार साल से वेट कर रहे हैं प्राइमरी यूपी में प्राइमरी शिक्षक भर्ती का, ठीक है, क्या उनको KVS PRT में फॉर्म भरना चाहिए, ठीक है। और सबसे बड़ी बात चीज़ सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जब से पैटर्न आया है, जब से सिलेबस आया है, तो लोग काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे घबरा गए हैं, ठीक है। तो उसी के बारे में हम लोग आज की वीडियो में बात करेंगे और वीडियो के लास्ट में अगर आपके मन में कोई सवाल रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो पैटर्न आप लोग देख लीजिए। <clears throat> KVS PRT का जो पैटर्न है आप सभी ने देखा ही होगा। यहाँ पर देखिए, ये दो चीज़ें मैंने अलग से लिख दी हैं। यहाँ पर देखिए, साठ नंबर में सीडीपी पूछी जाएगी, मैथमेटिक्स आपकी बीस नंबर की, हिंदी बीस number, EVS twenty marks, reasoning और कंप्यूटर पाँच पाँच नंबर की आपकी पूछी जाएगी यहाँ पर, ठीक है, <clears throat> रीजनिंग और कंप्यूटर। इसके अलावा जीए प्लस करंट अफेयर आपका दस ही नंबर में सिर्फ पूछा जाएगा और इंग्लिश तीस नंबर में पूछी जाएगी, ठीक। ये हो गया आपका KVS PRT का पैटर्न, ठीक है। अब यहाँ पर ये देख सकते हैं आप लोग सुपर टेट का पैटर्न। सुपर टेट का पैटर्न क्या है? सीडीपी तीस नंबर, मैथमेटिक्स बीस, हिंदी बीस, ईवीएस प्लस एसएसटी दस नंबर, रीजनिंग कंप्यूटर पाँच पाँच नंबर का यहाँ पे है। इसके अलावा इंग्लिश आपकी दस नंबर, संस्कृत दस नंबर, साइंस दस number, GK plus current affair thirty marks का यहाँ पे पूछा जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखिए जो कॉमन चीज़ें आपकी क्या है सुपर टेट से, CDP, mathematics, Hindi, EVS, reasoning, computer, ठीक है, जीए प्लस करंट, ठीक, और इंग्लिश, ये सारी चीज़ें आपकी सुपर टेट में पूछी जाएंगी, ठीक है। तो जो जिन लोगों के मन में ये सवाल है कि क्या हमें तैयारी करनी चाहिए, क्या कहीं सुपर टेट ना आ जाए, ठीक है, अगर सुपर टेट आ भी गया बाई चांस, अप्रैल के आसपास उम्मीद है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती की जो नई भर्ती है वो देखने को मिल सकती है, ठीक है। अगर आप लोग इसकी तैयारी करेंगे तो ये मान के चलिए आपकी सुपर टेट की लगभग सत्तर अस्सी परसेंट तैयारी आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक। अब यहाँ पर एक चीज़ बहुत ज़्यादा कही जा रही है कि KVS PRT का जो सिलेबस है वो बहुत कठिन है, ठीक है। लोगों के मन में ये चीज़ बहुत ज़्यादा भर दी गई है। अगर सही से आप ध्यान दें <clears throat> और अगर आपने सुपर टेट की आप तैयारी कर रहे हैं या फिर कभी की है, ठीक है, बहुत से लोग ऐसे हैं जो चार साल से तैयारी कर रहे हैं तो फिर बीच में छोड़ दी, ठीक है, तो उन लोगों को ये चीज़ समझनी चाहिए कि अगर टफ देखा जाए तो यूपी प्राइमरी सुपर टेट का जो पैटर्न है वो ज़्यादा टफ लग रहा है, क्योंकि इसमें देखिए पाँच पाँच दस दस नंबर में सारी चीज़ें दी गई हैं। लेकिन अगर KVS PRT का आप लोग देखें तो देखिए आप लोग चार चीज़ें कंप्लीट कर लीजिए, आपका लगभग आपका कंप्लीशन, आपका पेपर क्लियर हो जाएगा। देखिए सीडीपी साठ नंबर में, ठीक है, इसके अलावा हिंदी इंग्लिश जो लैंग्वेज पोर्शन है, ठीक है, हिंदी में भी तीस नंबर और इंग्लिश में भी तीस नंबर, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश का आप लोग देख सकते हैं, हिंदी के तीस नंबर और इंग्लिश के तीस नंबर, मतलब लैंग्वेज के साठ नंबर।
ठीक, सी डी पी साठ नंबर, ठीक है, फिर लैंग्वेज के साठ नंबर, ठीक है, साठ साठ ये हो गए, और फिर हिंदी, सॉरी ये हिंदी हो गया, और फिर मैथमेटिक्स के बीस नंबर और ई वी एस के बीस नंबर, ठीक है। अगर इन सबको जोड़ दिया जाए तो कितने हो जाएगा, यहाँ पर 160 नंबर। सिर्फ आप चार चीज़ें कंप्लीट कर लें, लैंग्वेज का पोर्शन, ठीक, सी डी पी अच्छे से कंप्लीट कर लें, इसके अलावा ई वी एस और मैथमेटिक्स कंप्लीट कर लें, ये चार चीज़ें भी कर लेंगे तो भी आपका जो तैयारी है वो 160 नंबर की आपकी सीधी सीधी हो जाएगी, ठीक है। और फिर बचेगा आपका रीजनिंग कंप्यूटर, ये रीजनिंग तो काफ़ी ईजी है, ठीक है, पाँच नंबर ये मान के चलिए पाँच में चार नंबर आपके आ ही जाएंगे, ठीक। G A plus current, current affair के लिए स्पीडी की लास्ट में एक बुक उठा लीजिएगा तो आपके पाँच नंबर की करंट अफेयर आएगी, तो उसमें पाँच में पाँच क्वेश्चन फंस जाएंगे, लेकिन अगर पूरे अच्छे तैयारी नहीं तो भी दो तीन नंबर तो आप कर ही लेंगे, ठीक है। जीए थोड़ा बहुत देखते रहिएगा, नहीं भी देखेंगे तो भी एक दो नंबर का आपका सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो मेरे हिसाब से अगर देखा जाए, जो लोग इस चीज़ से डर रहे हैं कि KVS PRT का जो सिलेबस है वो टफ है, ठीक है, तो देखा जाए अगर कंपेयर किया जाए सुपर टेट से, तो सुपर टेट में मेरे हिसाब से ज़्यादा चीज़ें आपको कवर करनी पड़ेंगी, ठीक है, क्योंकि दस दस पाँच पाँच नंबर में ही सारी चीज़ें दी गई हैं, ठीक। तो मेरे ख्याल से जितने भी अभ्यर्थी सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं वो सभी लोग KVS PRT का फॉर्म जरूर भरें और अच्छे से तैयारी करें, क्योंकि इससे एक और फ़ायदा है कि अगर आपका बाई चांस KVS PRT, देखिए KVS PRT एक चीज़ है कि 6200 खाली वैकेंसी है, वैकेंसी बहुत कम है, इसलिए कंपटीशन ज़्यादा होगा, ठीक है। तो हो सकता है 150 प्लस वाले का ही सिलेक्शन हो, ठीक, लेकिन अगर आप तैयारी करते हैं हो सकता है आपका सिलेक्शन हो जाए अगर आप लोगों ने अच्छे से तैयारी कर ली, ठीक है। अभी आपके पास चार महीने का समय मिल रहा है, आप अच्छे से तैयारी करें, हो सकता है आपका KVS PRT में ही हो जाए। और अगर बाई चांस आपका नहीं हो पाता है तो आपकी सारी, सारा जो सिलेबस है वो आपका कंप्लीट हो चुका होगा अगर आपकी सुपर टेट आ गई, ठीक। तो मेरे ख्याल से सभी लोगों को फॉर्म भरना चाहिए अगर आप लोग अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है, चार साल बाद KVS PRT की वैकेंसी आई है, ठीक है, सुपर टेट की अभी भी नहीं आई है, आएगी या नहीं अभी कंफर्म नहीं, उम्मीद है कि अप्रैल में आएगी। तो जो मौका मिल रहा है उसमें आप लोग अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करें, ठीक। वीडियो मतलब अब आपके मन में अगर अ, कोई सवाल रह गया तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको लोगों को कर दूंगा। उम्मीद है सारी चीज़ें आपके मन से, अ, मन में जो भी होंगी वो क्लियर हो गई होंगी। अगर फिर भी कुछ रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।